की बड़ी और अहम जानकारी Raipur से आ रही है, जहां पर सर्व आदिवासी समाज मोर्चा खोले हुए हैं, राजभवन का घेराव कर रहे हैं, बूढ़ा तालाब पर धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। बड़ी संख्या में आदिवासी समाज बूढ़ा तालाब पर पहुंचे हैं और राजभवन का घेराव करने की तैयारी कर रहे हैं। तीन दिन का समय सर्व आदिवासी समाज की तरफ से दिया गया था, राज्यपाल से आग्रह किया था, अनुरोध किया था और अब जब ये डेडलाइन बीत चुका है तो सर्व आदिवासी समाज सड़कों पर है। शिवम मिश्रा ज्यादा जानकारी के साथ जुड़े हैं। शिवम, आदिवासी समाज सड़कों पर है, राजभवन की कूच की तैयारी की जा रही है, बाकी क्या अपडेट?
आ, बिल्कुल देखिए, मैं आपको सबसे पहले तो तस्वीर दिखाना चाहूंगा Raipur के सपरेशाला मैदान की, जहां पर आप देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में प्रदेश भर से जो सर्व आदिवासी समाज के लोग हैं हजारों की संख्या पर, वो यहां पर एकजुट हुए हुए हैं और लगातार आ, अपने बत्तीस फीसदी आरक्षण की मांग को लेकर के नारेबाजी की जा रही है। साथ ही राजभवन का घेराव करने के लिए आदिवासी समाज के लोग निकल गए हैं और बता दें कि इनकी केवल आ, एक ही मांग है, बत्तीस फीसदी आरक्षण जो लंबे समय से लंबित है प्रदेश में, जिसके लेकर के राजनीति भी गरमाई हुई है पूरे प्रदेश भर में। उस आरक्षण की मांग को लेकर के आदिवासी समाज जो अलग अलग जो समाज के लोग हैं आदिवासी वर्ग में ही, वो सब जो है एकजुट हो चुके हैं और अब जो है राजभवन के घेराव करने के लिए यहाँ पर कूच कर रहे हैं। हमारे साथ कुछ प्रतिनिधिमंडल भी हैं, हम इनसे बातचीत करते हैं। बड़ा आंदोलन आज सर्व आदिवासी समाज का देखने को मिला, सड़क पर उतर करके अपने हक की।
हम अपने अधिकारों के लिए बत्तीस परसेंट आरक्षण लेने के लिए आज हम लोग आंदोलन में हैं। देश के इतिहास में छत्तीसगढ़ में पहली बार ऐसा हो रहा है जिसका राजभवन का जो घेराव करना पड़ रहा है। जो पहले कहती थी कि हम साइन करने के लिए तैयार हैं, विधेयक पारित कर लीजिए, बीस दिन हो गए साइन नहीं करना, अपने आप में प्रश्न। पूरे कानून बनाने का अधिकार लोकसभा और राज्यसभा को होता है, ना कि आपके राजभवन को। इसलिए हम लोग मांग कर रहे हैं, सारे आदिवासी हमारे आंदोलित हैं, हम मांग कर रहे हैं कि जल्दी साइन करें।
आदिवासी विधेयक जो था वो लंबे समय से लंबित प्रदेश में था। सरकार ने विशेष सत्र बुलाया, एक कानून बनाया, लेकिन अब तक हस्ताक्षर नहीं हो पाया और अलग अलग बातें कही जा रही। क्या लगता है, मंशा है कि नहीं राजभवन की हस्ताक्षर करने की?
दो हज़ार बारह से जो हमारी लंबी प्रक्रिया थी, जिस समय वो एक ननकीराम कमेटी के अध्यक्षता में कमेटी बनाए थे, उन्होंने जो पच्चीस परसेंट जो हमारा होता है, जो है एक हमारा प्रशासन चलाने के लिए जो डाटा पेश कर रहा था, डाटा पेश कर पाए ना रिपोर्ट दे पाए, जिसके कारण ऐसी रिपोर्ट आई है। लेकिन छत्तीसगढ़ की सरकार, भूपेश बघेल जी की सरकार ने बिना देरी किए विधेयक पारित किया है हमारे आदिवासी भाइयों के लिए, लेकिन राज्यपाल का साइन नहीं करना अपने आप में प्रश्न चिन्ह है। हम मांग करते हैं कि बहुत जल्दी साइन हो, अगर साइन नहीं होगा तो ये आंदोलन और उग्र रूप लेगा।
तो देखिए, लगातार आक्रोशित यहाँ पर आदिवासी समाज के लोग यहाँ नजर आ रहे हैं और लगातार आदिवासी एकता को यहाँ पर एकजुट करते हुए नजर आ रहे हैं और लगातार राजभवन के खिलाफ नारेबाजी भी की जा रही है। बता दें कि बत्तीस फीसदी आरक्षण को लेकर के इस वक्त प्रदेश भर में राजनीति गरमाई हुई है। एक और राज्य सरकार और राजभवन जो है आमने सामने इस आरक्षण की मांग को लेकर के नजर आ रहे हैं। हमारे साथ यहाँ पर आप देख रहे हैं कि किस तरीके से भीड़ जो है वो लगातार आक्रोशित हुई है और अपने हक के लिए सड़क पर उतर करके बत्तीस फीसदी आरक्षण की मांग लगातार यहाँ पर की जा रही है। तीन दिनों का अल्टीमेटम भी राजभवन में दिया गया था, लेकिन तीन दिनों के अल्टीमेटम के बावजूद अब तक आदिवासी विधेयक जो राज्य सरकार ने पारित किया है सर्वसम्मति से, उस पर हस्ताक्षर नहीं हो पाए और लगातार इसकी मांग की जा रही है और आने वाले समय पर उग्र आंदोलन की भी बात कही जा रही है। जी
तो बिल्कुल सीधा सीधा अल्टीमेटम सर्व आदिवासी समाज की तरफ से दिया जा रहा है। पहले अनुरोध किया गया, अब आंदोलन जो कहीं ना कहीं उग्र होता हुआ दिखाई दे रहा है। राज्यपाल पर पूरी तरीके से प्रेशर बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अभी तक हस्ताक्षर नहीं हुआ है। आ, शिवम, क्या ये मान लिया जाए कि अगले साल चुनाव है, उससे पहले ये एक बड़ा मुद्दा बनता हुआ दिखाई दे रहा है?
आ, बिल्कुल निश्चित ही देखिए, आदिवासी आ, जो विधेयक था जो सरकार ने विशेष सत्र बुला करके बीते दो दिसंबर को राज विधानसभा में पारित किया था, तो निश्चित ही एक बड़ा मुद्दा छत्तीसगढ़ में बनता हुआ नजर आया था, क्योंकि जिस तरीके से हाईकोर्ट का फैसला आ चुका था आदिवासी विधेयक को लेकर के और उसके बाद ही लंबे समय से जो आरक्षण है वो रद्द हो चुका था। और बता दें कि सिर्फ आरक्षण को लेकर के जो तमाम प्रशासनिक प्रक्रियाएं जो थी वो जो है पूरी तरीके से लचर हो चुकी थी। तमाम भर्ती जो होने थे तो भर्तियां भी रुक चुकी थी, जिसे लेकर के सरकार ने जो है तत्काल संज्ञान लिया और एक, एक विशेष सत्र बुला करके इसे सर्वसम्मति से पारित किया। और निश्चित ही जिस तरीके से इस वक्त राजनीति देखने को मिल रही है आदिवासी विधेयक को लेकर के, बत्तीस फीसदी आरक्षण को लेकर के, अगर आने वाले समय पर इस पर हस्ताक्षर नहीं किया जाता है, कोई अंतिम निर्णय, कोई महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लिया जाता है तो
तो बिल्कुल सियासत गर्मा गई है, सर्व आदिवासी समाज सड़कों पर है। ऐसे में शिवम, देखिए, कुमारी शैलजा की अध्यक्षता में बैठक हुई थी और कांग्रेस की तरफ से तीन तारीख को महारैली की के लिए जो है हुंकार भरेगी कांग्रेस। ऐसे में क्या लगता है कि क्या अगली तस्वीर देखने को मिलेगी? क्या राज्यपाल हस्ताक्षर करेंगी या फिर वो जिस तरीके से उनका कहना है कि जब तक वो संतुष्ट नहीं होती है, जो दस प्रश्न राजभवन की तरफ से जो भेजे गए थे, हालांकि सवाल भेजा गया है, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं राज्यपाल संतुष्ट नहीं है।
अब बिल्कुल देखिए, अगर संतुष्टि की बात की जाए तो निश्चित ही जो विधेयक बनाया गया था उस विधेयक को हस्ताक्षर के लिए उसी दिन बड़ी कैबिनेट मंत्री यहां पर पहुंचते हैं राजभवन और राज्यपाल से अनुरोध किया जाता है कि आदिवासी विधेयक पर हस्ताक्षर किया जाए। लेकिन विधेयक को देखने के बाद उनका ये रुख रहता है कि विधि सलाह ली गई है और सलाह लेने के बाद दस अलग अलग बिंदु बना करके सवाल किए गए थे राज्य सरकार से, और उस सरकार के जवाब के बाद ही जो है कुछ अंतिम निर्णय लेने की बात कही गई थी राजभवन से। लेकिन अब ये देखने को मिल रहा है कि बीते तीन दिन हो चुके हैं, राज्य सरकार ने विधेयक को लेकर के जो सवाल किया गया था राज्यपाल की तरफ से, उस सवाल का जवाब भी दे दिया है और उसके बाद अब ये उम्मीद जताई जा रही थी कि सवाल के जवाब देने के बाद जो है राजभवन से हस्ताक्षर हो जाएगा, लेकिन फिर भी तीन दिन बीत चुके हैं और अब तक हस्ताक्षर नहीं हो पाया है।
जी
तो निश्चित ही अब जो है यहाँ पर इस मुद्दे को लेकर के राजनीति भी गर्माती हुई नजर आ रही है और दूसरी तरफ ये भी देखने को मिल रहा है कि सर्व आदिवासी समाज अब जो है सड़क पर उतर चुका है और इसके साथ ही जो सरकार है, संगठन है, वे भी लगातार अल्टीमेटम दे रहे हैं और एक उग्र आंदोलन करने की यहाँ पर चेतावनी दी जा रही है। जी
चेतावनी दी जा रही है, हर तरीके से प्रेशर बनाया जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद शिवम क्या लगता है पेच कहां पर फंसा है?
देखिए, पेच फंसे रहने की अगर बात की जाए तो जिस तरीके से उच्च न्यायालय से निर्णय आए थे और निर्णय आने के बाद ही आदिवासी आरक्षण को जो है पूरी तरीके से यहाँ पर रद्द कर दिया गया था और सरकार ने फिर विशेष सत्र बुला करके इस बत्तीस फीसदी आरक्षण और तमाम चीज़ पर विधेयक पारित किया था। लेकिन जिस तरीके से देखने को मिला कि राज्यपाल अनुसुईया उइके ने कहा था कि आ, हमने सिर्फ आदिवासियों के आरक्षण को बढ़ाने की मांग की थी, लेकिन बावजूद इसके देखने को मिला कि अलग अलग वर्ग के लोगों को यहाँ पर जो है वंचित कर दिया जा रहा है और आरक्षण को पूरी तरीके से बदल दिया जा रहा है।
तो बिल्कुल शिवम, जो सर्व आदिवासी समाज यूथ, क्योंकि भर्तियां रुकी हुई है, उनका आक्रोश, उनका गुस्सा साफ तौर पर दिखाई दे रहा है टेलीविजन स्क्रीन पर।
तो निश्चित ही
इनसे बातचीत करने की कोशिश करिए कीजिए, क्योंकि ये देखिए पूरा प्रेशर तो बना रहे, लेकिन इसके बावजूद हस्ताक्षर नहीं किया जा रहा। अगला रुख इनका क्या होगा, बातचीत करिए जरा इनसे।
यहाँ पर कुछ युवा भी आदिवासी भी, हम उनसे बातचीत करते हैं। बत्तीस फीसदी मांग को लेकर के अब सड़क की लड़ाई लड़ी जा रही है, राजभवन का घेराव करने के लिए निकले।
हाँ जी सर, हमें बत्तीस प्रतिशत आरक्षण देना ही होगा, क्योंकि वो भी आदिवासी बेटी है। जिस समाज में जन्म लिया है, जिस समाज ने रोटी बेटी दी है, जिस समाज में पढ़ा लिखा है, जिस समाज के कारण और आज राज्यपाल बना है, उसे आरक्षण देना ही होगा, क्योंकि वो आदिवासी अन्यथा आदिवासी होने का कोई अधिकार नहीं है। फिर।
इस तरीके की परेशानियों का सामना करना पड़ता है आदिवासियों को अगर इस तरीके आरक्षण जो है हटा दिए जाते हैं।
जो आरक्षण हमारे बाबा साहब जो हमारे अधिकार के लिए दिए थे, उस आरक्षण के ये लोग उल्लंघन कर रहे हैं और आदिवासी समाज को नष्ट करने की इनकी जो चल रही है उसको हम पूरा नहीं होने देंगे। हम अपने बत्तीस प्रतिशत आरक्षण पूरा लेकर रहेंगे, लेकर रहेंगे। बत्तीस प्रतिशत आरक्षण चाहिए, आरक्षण चाहिए बस।
युवा से लेकर के हर वर्ग जो है आदिवासियों का वो यहाँ पर आक्रोशित नजर आ रहा है।
अपने हक काटने पर तो कोई भी आक्रोश में आएगा ही। अपने अधिकार काटने के बाद तो वो कोई युवा हो चाहे बुजुर्ग हो, अपने हक के लिए तो लड़ेगा ही और आक्रोश में आएगा।
हक के लिए लड़ाई लड़ना पड़ रहा है।
हमारे अनुसुईया के राज्यपाल जी वो अपने स्वेच्छा से नहीं, वो तो कठपुतली बन के, वो मोदी सरकार का, बीजेपी का कठपुतली बन के वो काम कर रहा है। इसलिए नहीं तो पहले तो आरक्षण वो के लिए वो पहले प्रस्ताव मांगा था, जल्दी कर दूंगा करके, हस्ताक्षर कर दूंगा करके बोल रही थी। अब क्या हो गया, अब बीजेपी वाले जो जैसा उसको दबाव डाला वो अपना हाथ खींच लिया और ये दुनिया भर का नाटक कर रहा है। ये सब बीजेपी वाले का ही काम है और बीजेपी कभी भी आदिवासी का भलाई नहीं चाहता, वो हर यहाँ से आरक्षण को खत्म करना चाहता है। ये मोदी
आर एस एस की मोहन भागवत की मुट्ठी में है बीजेपी।
आदिवासी का दुश्मन,
क्या लगता है ऐसी राजनीति में आदिवासी जो वर्ग है काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना,
क्योंकि ये लोग इधर तो एक संबंध में आरक्षण को काटते हैं और जितना हम लोग को प्राथमिकता मिलना चाहिए उतना नहीं प्राथमिकता मिल रहा है, और इधर गैर आदिवासी को नौकरी में प्राथमिकता दे देते हैं और उसका कोई छानबीन नहीं करते हैं। ये सब बीजेपी वालों का हाथ है।
बहुत आक्रोशित नजर आ रहे हैं आदिवासी समाज।
मैं विश्राम गावड़े, कांकेर जिला के सर्व आदिवासी समाज का अध्यक्ष।
तो देखिए बिल्कुल यहाँ पर जो सर्व आदिवासी समाज के लोग हैं, युवा हो चाहे आ, सीनियर वर्ग हो, हर एक वर्ग जो है यहाँ पर आक्रोशित नजर आ रहा है और लगातार राजभवन के खिलाफ यहाँ पर जमकर नारेबाजी की जा रही है और लगातार जीतेंगे और लड़ेंगे यहाँ पर बात कही जा रही है। हमारे साथ कुछ और लोग भी हम बातचीत करते हैं, किस तरीके से देखते हैं इन तमाम चीजों को। लंबे समय से आदिवासी आरक्षण जो है वो रुका हुआ है।
इससे आदिवासी समाज को काफ़ी नुकसान हो रहा है, चाहे भर्ती के मामले में हो, चाहे आपका जितने भी कंपटीशन एग्जाम के मामले हो, चाहे आप डॉक्टरी का हो, चाहे इंजीनियरिंग का हो, सारे स्कूली में भी हमारा नुकसान हो रहा है। इसलिए हम चाह रहे हैं कि हमारी जो बत्तीस परसेंट आरक्षण पूर्व में रहा है और हाई कोर्ट ने जिस तरीके से इसको खारिज किया है और इसकी कमजोरी भी हम बीजेपी सरकार को मानते हैं। और चूंकि अभी छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है, भूपेश जी ने आदिवासियों की जो आरक्षण उसका हक है, अधिकार है, उसको वापस दिलाने के लिए विशेष सत्र बुला के बत्तीस परसेंट आरक्षण का उन्होंने विधेयक पारित करके राज्यपाल को भेजे हैं। राज्यपाल महोदय जो अभी तक उसमें कोई हस्ताक्षर नहीं कर रहा है, जिससे हम काफ़ी दुखी हैं, चिंतित हैं।
तो बिल्कुल देखिए, मैं आपको लगातार तस्वीर दिखा रहा हूं, यहाँ पर जो आदिवासी समाज के लोग हैं वो यहाँ पर लगातार आक्रोशित नजर आ रहे हैं और लगातार जो है नारेबाजी की जा रही है, साथ ही उग्र आंदोलन की भी चेतावनी दी जा रही है। और निश्चित ही अब ये जो लड़ाई है वो अब जो है सड़क से निकलकर अब सदन सदन से निकलकर सड़क पर नजर आ रही है। और आप सीधी तस्वीर भी देख रहे हैं कि बड़ी संख्या पर यहाँ पर सर्व आदिवासी समाज के लोग एकजुट हुए हैं और अपनी बत्तीस फीसदी आरक्षण की मांग को लेकर यहाँ पर
तो बिल्कुल शिवम, आदिवासी समाज आर पार के मूड में है। तीन दिन के लिए एक टाइम दिया था राज्यपाल को हस्ताक्षर करने के लिए, अब आदिवासी समाज सड़कों पर है। उग्र आंदोलन की चेतावनी यहां पर आदिवासियों की तरफ से दी जा रही है। उनका आक्रोश, उनका गुस्सा साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। अभी ये राजभवन के कूच का ये ऐलान कर चुके हैं, हालांकि ये आगे भी बढ़ रहे हैं। इसके बाद इनकी लड़ाई किस तरीके से आगे बढ़ेगी ये भी पूछे जरा।
आ, बिल्कुल देखिए, लगातार आ, इस बात को तो आ, कहा ही जा रहा है क्योंकि सड़क पर उतर चुके हैं और यहाँ पर बड़ी संख्या पर आ, सर्व आदिवासी समाज के लोग हैं, प्रतिनिधिमंडल है और इस बात को कही जा आ, कहा जा रहा है कि आ, पूरे देश भर में छत्तीसगढ़ में पहली बार देखने को मिला कि आ, जो आ, आदिवासी समाज है वो आ, राजभवन का घेराव करने के लिए निकला हुआ है और अपने हक की लड़ाई जो है उन्हें इस तरीके से लड़नी पड़ रही है। और निश्चित ही आने वाले समय पर भी बड़े आंदोलन की तैयारी जो है यहाँ पर की जा रही है, ऐसी बात कही जा रही है। और बीते दिनों भी देखने को मिला कि जब अल्टीमेटम दिया गया था आदिवासी समाज की तरफ से कि तीन दिनों के अंदर अगर कानून पर, विधेयक पर अगर हस्ताक्षर नहीं किया जाता है तो एक बड़ा आंदोलन किया जाएगा। और ये उसी का नतीजा यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि तीन दिनों तक जो है हस्ताक्षर नहीं हुए, तीन दिन भी बीत चुके हैं और अब जो है आदिवासी समाज के लोग अब जो है सड़क पर उतर चुके हैं और लगातार अपने हक की जो है मांग की जा रही है। हमारे साथ और भी लोग हैं यहाँ पर, लगातार बड़ी संख्या पर युवा नजर आ रहे हैं, महिलाएं नजर आ रही है और अन्य वरिष्ठ लोग हैं, उनसे बातचीत करते हैं और लगातार यहाँ पर अपनी एकजुटता का जो है प्रदर्शन किया जा रहा है। हम और बातचीत करते हैं, किस तरीके से देखते हैं सड़क पर उतरकर लड़ाई
बत्तीस प्रतिशत आरक्षण देने के लिए बत्तीस प्रतिशत आरक्षण जब तक नहीं देंगे तब तक हम लोग रोड से हटेंगे नहीं।
तो क्या तब तक यहीं पर बने रहा जाएगा?
हाँ, यही बैठेंगे, चौबीस घंटे यहीं बैठेंगे।
ये लगातार यहाँ पर आक्रोशित नजर आ रहे हैं आदिवासी समाज के लोग और लगातार मुर्दाबाद के भी नारे लगाए जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि जब तक बत्तीस प्रतिशत आरक्षण के विधेयक पर हस्ताक्षर नहीं किया जाएगा तब तक जो है सड़क पर खड़े रहेंगे और सड़क पर ही बने रहेंगे अपनी मांगों को लेकर के। मैं आपको दूसरी तरफ भी तस्वीर दिखाना चाहूंगा कि बड़ी संख्या पर यहाँ पर पुलिस बल को तैनात किया गया है। यहाँ पर प्रशासनिक स्तर पर जो अधिकारी है वो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। आदिवासियों को राजभवन पहुंचने से यहाँ पर रोका जा रहा है और एक बड़ी मशक्कत यहाँ पर आदिवासी आदिवासियों के साथ और पुलिस बल के साथ यहाँ पर देखने को मिल रहा है। कई थाना प्रभारी यहाँ पर एकजुट हैं, एडिशनल एस पी स्तर के जो है अधिकारी यहाँ पर, डी एस पी रैंक के अधिकारी हैं। इसके साथ ही जो बड़ी संख्या पर पुलिस बल है वो यहाँ पर तैनात किया गया है और एकदम बैरिकेड कर यहाँ पर पूरी तरीके से आदिवासियों को रोक दिया जा रहा है।
शिवम, पुलिस अधिकारी से भी बात कीजिए, क्या व्यवस्था की गई है?
हमारे साथ यहाँ पर कुछ पुलिस अधिकारी, हम इनसे बातचीत करते हैं। सर, बड़ा पुलिस बल तैनात किया गया है, किस तरीके से व्यवस्थाएं यहाँ पर की गई है?
ये आज आदिवासी समाज का आज आदिवासी समाज का सम्मेलन था, आज इसमें विधेयक को लेकर के राज्यपाल महोदय के विरोध में लोग उपस्थित हुए थे। अभी ये सप्रेशाला में इनको ला करके रोक दिया गया है। इनका जो प्रतिनिधि मंडल है वो पुलिस और जिला प्रशासन की टीम के साथ राजभवन गई है ज्ञापन देने के लिए। तब तक इन लोग शांतिपूर्वक बैठे हुए हैं और इनको अपना रोक के रखे हुए हैं। ज्ञापन देने के बाद ये लोग स्वस्फूर्त चले जाएंगे, ऐसा इनसे बातचीत हुआ है।
तो देखिए, निश्चित पुलिस अधिकारी भी यहाँ पर इस बात को कहते हुए नजर आ रहे हैं कि यहाँ पर सड़क पर बने हुए आदिवासी समाज के लोग और एक प्रतिनिधिमंडल की मुलाकात यहाँ पर मजिस्ट्रेट लेवल के अधिकारी से यहाँ पर कराई जा रही है और चर्चाएं होनी और उसके बाद यहाँ पर कोई अंतिम निर्णय लिया जाएगा। जी
तो क्या लगता है शिवम, ये जो प्रतिनिधिमंडल गया है उनसे मुलाकात के बाद क्या ये डेडलॉक टूटेगा? क्योंकि एक तरफ सर्व आदिवासी समाज के जो युवा है वो पहले से ही परेशान है भर्ती को लेकर, रिक्रूटमेंट को लेकर, तो वहीं दूसरी तरफ प्रतिनिधिमंडल अंदर गया है। तो इस तरीके से क्या तस्वीर बनती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि युवा जो है वो बिल्कुल आर पार के मूड में है।
आ, बिल्कुल देखिए आ, बिल्कुल देखिए आरक्षण जिस तरीके से लंबित यहाँ पर पूरे प्रदेश भर में यहाँ पर है लंबे समय से, उसे लेकर के आ, तमाम चीजें यहाँ पर अटकी हुई हैं। आदिवासी समाज की भर्ती प्रक्रियाएं जो है प्रदेश में वो यहाँ पर अटकी हुई हैं और उसे लेकर के एक खासा युवा वर्ग जो है वो यहाँ पर जो है काफी ज्यादा आक्रोशित नजर आ रहा है। और आप इस आंदोलन में भी देख रहे हैं कि युवा वर्ग जो है वो यहाँ इतना ज्यादा आक्रोशित नजर आ रहा है कि लगातार राजभवन के खिलाफ यहाँ पर जमकर नारेबाजी भी की जा रही है। और अगर इस बात को कह पाना भी जल्दबाजी होगी कि इस चर्चा के बाद विधेयक पर हस्ताक्षर होगा या नहीं, इसका कोई निर्णय निकल पाता है कि नहीं, क्योंकि बता दें कि इस पूरे मसले को लेकर के राज्यपाल अनुसुईया उइके खुद विधिक सलाह ले रही हैं और लगातार वे दिल्ली में राष्ट्रपति से मुलाकात की है उस पर और आदिवासी विधेयक को लेकर के चर्चा की है और लगातार इस पर जो है चर्चाएं की ही जा रही है और अब तक इस पर कोई अंतिम निर्णय नहीं हो पाया है। तो देखिए, ये तो लगातार क्रमबद्ध आंदोलन है, अपनी मांगों को लेकर के यहाँ पर आंदोलन किया जा रहा है। सड़क पर उतर करके हजारों आदिवासी जो है वो यहाँ पर लगातार अपने हक की लड़ाई लड़ी जा रही है, लेकिन अंतिम जो निर्णय होना है वो राजभवन से ही होना है और उसके बाद ही जो आदिवासी विधेयक विशेष सत्र में सर्वसम्मति से पारित किया गया है, राज्यपाल के हस्ताक्षर के बाद ही उसे कानून के रूप में सामने लाया जाएगा। जी।
तो बिल्कुल राज्यपाल ने राष्ट्रपति से मुलाकात भी की थी। इंपॉर्टेंट बात यह है कि दोनों ही आदिवासी समाज से आते हैं, इसीलिए आदिवासी समाज को उम्मीदें ज्यादा है, लेकिन इसके बावजूद हस्ताक्षर नहीं किया है। लड़ाई आदिवासी समाज लगातार कर रहा है, युवा परेशान है, लेकिन इसी बीच एक डेलीगेशन राजभवन गया है। इसके बाद देखना होगा कि क्या तस्वीर निकलकर सामने आती है। फिलहाल शिवम, डिटेल्स जानकारी साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।